दिकास और बिरासत का एक अद्बुत समन्वे प्रधानमंत्री मोदी जी की पैचान है। सतर वर्सों से अधिक समय तक जितने हाईवे थे आजादी के पहले और आजादी के बाद 2014 तक मातर दस वर्स में उसके लगभग दुगने हाईवे का निर्मान मोदी जी की समय इस साथ एमस से बढ़ करके आज संख्या बाइस हो गई है। पहली बार देश ने विरासत का सम्मान भी सरकार के अस्तर पर होते वे देखा है। और यह अद्बुत है। एक महापुरुस के विजन और दिडिशा सक्ति के कारण आज देश के अंदर देखने को मिला है। तो वहाँ प्रधान मंत्री मोदी जी के नित्रुत्तों में संभव पाया है। पब्लिक इसको हाथों हाथ ले रही है। भारत दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र है। लोकतंत्रिक मुल्यों के साथ जीते भे जनता जनारदन की सेवा और उनके आकांसान के इन रूप दिकास के कारे हो सकें। ये पहली बार देश के अंदर देखनी को मिला है। बिकास और बिरासत का एक अद्बुत समन्वे प्रधानमंत्री मोदी जी की पैचान है। और इस दिसा में जो कारे हुए हैं वह अद्बुत हैं। हम लोग जब जनता से इन मुद्दों पे चर्चा करते हैं तो पब्लिक का रिस्पॉंस भी इस बात को लेके आता है देखने को मिलता है। खास तोर पर जन मुद्दों पर पब्लिक का बहतर समर्थन मिलना है। एक इंफ्रस्टक्चर का हाईवे लगभग दुगने हुए हैं। देश के अंदर सतर वर्सों से अधिक समय तक जितने हाईवे थे आज़ादी के पहले और आज़ादी के बाद 2014 तक मातर दस वर्स में उसके लगभग दुगने हाईवे का निर्मान इस दोरान हुआ। एयरपोर्ट देश के अंदर 2014 तक मातर चबतर एयरपोर्ट थे आज डेड़ सो से दिख एयरपोर्ट हैं। एम्स कॉंग्रेस के समय एक एम्स बना है। सरदेव अटल जी ने अपने समय में छे नए एम्स की स्थापना के अधर सिला रखी। और मोदी जी की समय इस साथ एम्स से बढ़ करके आज संख्या बाइस हो गई है। ऐसे ही IIT, IIM, IIIT इन सब के विस्तार के लिए वन डिस्टिक, वन मेडिकल कॉलेज, हर घर नल की योजना। ये विकास की एक नई गाथा और विक्सित भारत की आधर सिला, इसके माद्यम से देश के अंदर बनी है। तो पहली बार देश ने विरासत का सम्मान भी सरकार के इस्तर पर होते वे देखा है। और ये अद्बुत है। आपने उसकी मिसाल देखी होगी। कासी में कासी बिश्व नाध्धम, महा काल में महा लोक का निर्मान, उत्राखंड में, केदार पुरी में, एक नए शुरूप में आना, बद्री नाध्धम का पुन्रोधः का कारे, सोमनात मंदिर की सुन्दरी करण का कारे, और पांसो वर्सों का अंधिचार समाप्तों करते हुए, अयोध्या में प्रभु स्री राम लला का पुन्ह बिराजमान हो जाना, एक एवल बिराजमान नहीं, बलकि इन सभी नग्रियों की कायकल्प भी हुई है, कासी में अगर आप देखेंगे, पहले पचास लोग एक साथ वहाँ पे बाबा बिश्वनाज्जी का दर्शन नहीं कर पाते थे, आज पचास जार लोग एक साथ भी आ जाएं, पहले पांसो लोग अगर अयोद्ध्या में आ जाएं, तो बड़ा संकट खड़ा हो जाता था, आज पांच लाख लोग एक साथ आ जा रहे हैं, कहीं कोई समस्या नहीं, ऐसे ही अन्या, आस्ता से जुड़े हुए केंद्रों के इबारे में भी, एक नया स्वरूप हम सब को देखने को मिला है, और विरासत और विकास का यद्बुत समन्वे, अगर किसी एक महापुरुस के विजन और दिड़िछा सक्ति के कारण, आज देश के अंदर देखने को मिला है, तो वहाँ प्रधान मंत्री मोदी जी के नित्रतों में संभव पाया है, पबलिक इसको हाथों हाथ ले रही है, जनता जनारदन इन मुद्दों को अपना पूरा समर्थन दे रही है, पूरा समर्थन दे रही है, और मेरा मानना है कि जनता जनारदन का या समर्थन प्रधान मंतरी मोदी जी के नित्रतों में फिर से प्रचंड बहुमत की सरकार बनाने के लिए जनता के आस्रिबाद में बदलेगा